आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको कौन-कौन सी स्किल्स को इंप्रूव करना है अगर आपको इंस्टाग्राम या किसी भी सोचल मीडिया प्रेटफॉर्म से अपनी बिजनस को ग्रोग करवाना है तो सबसे फिली इस्किल की दरब जो की सैलिंग अगर आप ऑंलाइन काम कर रहे हो आपको सैलिंग करना आना चाहिए और हर एक बंदा कहीं ना कहीं सैलिंग करता है आप टीचर को देख लिजी वो अपना लोले शेयर करते हैं अगर आप कहीं इंटर्व्यू देने जाते हो तो आप खुद का टाइम सेल करते हो आप खुद की क्वालिटी बताते हो कि यह सामने वाला पसन आपको क्यों हायर करें वहाँ पर भी आप सेलिंग कर रहे हो और अगर आपको शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी ग्रो करना है अपने बिजनस को ओनलाइन ग्रो करवाना है तो आपको सेलिंग करते हैं आने चीए सबसे main skill है selling सो आपको आपकी selling की skill को improve करना है आपको नए-ने तरीके निकालने कि किस तरीके से आप selling कर सकते हो किस तरीके से आप online platform का use करके अपने business को grow कर सकते हो इसके बाद आते second skill Adopting अगर आपको social media platform से या Instagram पे grow करना है तो आपको adopt करना पड़ेगा हर चीच को जो भी technological changes हो रहे उसको adopt करना पड़ेगा जो भी updates हो रहे उसको adopt करना पड़ेगा जो भी social media platform अपनी algorithm को change कर रहा है उसके according adopt करना पड़ेगा और अपने content को modify करना पड़ेगा जिससे उसकी reach बड़े so adopting की बहुत ज़्यादा important skill है जिसको आपको improve करना है इसके बाद आती ही third skill जो की research जब भी आप content को create करते हो तो आप कुछ research करते हो कि आप इसमें क्या लिख सकते हो क्या बोल सकते हो so research की भी skills आपके पास होनी चाहिए इसके बाद आती ही fourth skill analytic skill analytic मतलब जब भी आपके social media platform पे जाओगे तो आपको analytic का एक option दिखेगा जहाँ पे आपके social media platform के सारे analytics होंगे कि आपके कितने followers हैं कितने followers gain हुए कितने followers lose हुए कितना engagement आया कुण सी post ज़्यादा engage करी कितने likes आये कितने share आये कितने comments आये कितने website के click हुए कितने impression आये मतलब जितनी भी important information है वो आपको सारी मिल जाती है और अगर आपने आपके analytic की skill को improve कर लिया तो आप इन सभी data को पढ़कर अपने content को modify करके अपने social media platform को या instagram को और अच्छे से grow कर पाओगे और अच्छे समझ पाओगे आप आपके audience को समझ पाओगे कि आपके audience को क्या अच्छा लग रहा है ये सारी information आपको analytics से मिलेगी अब हम चलते हैं फिफ्थ स्किल के तरफ जो कि designing और creativity जब भी आप social media platform पे काम करते हो instagram पे काम करते हो सो आप content को create करते हो अब content को create करने में आपको research लगती है designing elements लगते है आपकी creativity लगती है सो आपको designing और creativity को भी improve करना है आप designing tools यूज़ कर सकते हो जैसे कि Canva हो गया Pixart हो गया और बहुत सरे tools हैं जैसे आप अच्छा content क्रेट कर सकते हो इसके बाद आती है 6th skill networking आपको networking करते भी आने चाहिए आपको दूसरे pages से approach करना उनके तरू अपने content को promote कराना cross promotion करवाना collaboration करना ये सारी चीज़े networking के अंदर आती है सो आपको networking करते भी आने चाहिए इसके बाद आती last skill copywriting basically copywriting मतलब किसी भी product and service को online advertise करवाना अपने शब्दों के दम पर उस पूरी process को बोलते copywriting सो आप उस product को text के form में इस तरीके से represent करोगे कि वो लोगों का attract तर है और आपका product sale हो इसको बोलते copywriting और जो content create किया जाता है copywriting के अंदर जो text content create कर जाता है product को promote करने के लिए उसको हम बोलते copy या sales copy सो आपको copywriting skills को भी improve करना है अगर आपको अपने business online grow करवाना है तो सो ये थी आज की वीडियो अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को like करें शेर करिए और अगर आपने अभी तक इस चैनलों को subscribe नहीं करा तो चैनलों को subscribe जुरूर करें जिससे आपको future में इसी knowledgeable videos मिलती रहेगी तो अब मिलतें next वीडियो में एक awesome content के साथ Thank you so much